आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। सीखो कमाओ योजना में युवाओं के पंजीयन कार्यक्रम की शुरुआत आज। जन कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में रोजगार सहायक आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भूमिका महत्वपूर्ण, कहा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। संसद की स्थायी समिति ने समान नागरिक संहिता पर हुई बैठक में संबंधित पक्षों से मांगी राय। और राजधानी भोपाल समेत प्रदेश के कई हिस्सों में आज बारिश होने के आसार। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज सीखो कमाओ योजना के प्रशिक्षणार्थियों के पंजीयन कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे। प्रदेश के युवाओं के लिए लर्न एंड अर्न की तर्ज पर रोजगारोन्मुख कौशल प्रशिक्षण में युवाओं को आठ से दस हजार रूपये प्रतिमाह भत्ता दिया जाएगा। पंजीयन प्रक्रिया का शुभारंभ राज्य स्तरीय कार्यक्रम राजधानी भोपाल के रविन्द्र भवन में किया जाएगा। यहां मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान एक युवा का पोर्टल पर पंजीयन फॉर्म भरवाएंगे और उसे योजना की प्रक्रिया से अवगत कराएंगे। मुख्यमंत्री कॉलेज की छात्र छात्राओं से संवाद भी करेंगे। इसकी तैयारियों को लेकर श्री चौहान ने कल समीक्षा बैठक में कहा कि मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना से प्रशिक्षण लेने वाले युवाओं को उद्योग उन्मुख नई तकनीक और प्रक्रियाओं में सक्षम बनाने के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा, जिससे उन्हें सहजता से रोजगार मिल सकेगा। ये योजना युवाओं को आर्थिक रूप से स्वावलंबी बनाएगी। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना में प्रदेश समेत चौबीस राज्यों की कंपनियों ने रुझान दिखाया है। इन कंपनियों ने योजना के पोर्टल में पंजीयन कराया है और प्रदेश के युवाओं को रोजगार देने के लिए आगे आई हैं। अब तक लगभग दस हजार से ज्यादा प्रतिष्ठानों को पंजीकृत किया जा चुका है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में रोजगार सहायक, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं की भूमिका महत्वपूर्ण है। श्री चौहान कल नरसिंहपुर जिले के तेंदूखेड़ा में आंगनवाड़ी और रोजगार सहायकों के संगठन के प्रतिनिधियों से चर्चा कर रहे थे। इस दौरान रोजगार सहायक, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं के संगठन ने मुख्यमंत्री को अभिनंदन पत्र और स्मृति चिन्ह भेंट किया और उनके हितों में की गई घोषणाओं के लिए श्री चौहान का आभार जताया। वहीं मुख्यमंत्री ने ग्राम भामा में शासकीय हाई स्कूल को हायर सेकेण्डरी स्कूल में परिवर्तित करने की घोषणा की। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि राज्य सरकार महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए संकल्पित है। मुख्यमंत्री ने जनसेवा मित्रों से संवाद भी किया।
भारत निर्वाचन आयोग ने इस साल होने वाले प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियाँ तेज कर दी हैं। निर्वाचन आयोग के प्रतिनिधिमंडल चुनाव की तैयारियों को लेकर समीक्षा बैठक कर रहा है। बैठक के दूसरे दिन आज ग्वालियर, चंबल, सागर, शहडोल, जबलपुर और रीवा संभाग के अंतर्गत आने वाले जिलों के कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी और पुलिस अधीक्षकों के साथ चुनाव तैयारियों की समीक्षा की जाएगी। कल पहले दिन भोपाल, इंदौर के पुलिस कमिश्नर सहित कलेक्टर, जिला निर्वाचन अधिकारी और अन्य जिलों के पुलिस अधीक्षकों के साथ चर्चा की गई। भारत निर्वाचन आयोग के वरिष्ठ उप निर्वाचन आयुक्त धर्मेन्द्र शर्मा ने समीक्षा बैठक का शुभारंभ किया। प्रतिनिधि मंडल ने जेंडर रेशो, ईपी रेशो, मतदान केन्द्रों का भौतिक सत्यापन, मतदान केन्द्रों की सुविधाएँ, अट्ठारह साल की उम्र पूरी कर चुके युवाओं का नाम मतदाता सूची में जोड़ने, दिव्यांग मतदाता, थर्ड जेंडर मतदाता, दोहरी प्रविष्टि वाले मतदाता, मृत मतदाताओं के नाम हटाने, संशोधन कराने, वोटर प्रतिशत बढ़ाने, स्वीप गतिविधियाँ संबंधी कार्यों की जानकारी ली। तीन दिन की इस बैठक का समापन कल होगा। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की अध्यक्षता में कल केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक हुई। ये बैठक नईदिल्ली के प्रगति मैदान में नवनिर्मित कन्वेंशन सेंटर में हुई। एक ट्वीट में श्री मोदी ने बैठक को सार्थक बताया, जहाँ विभिन्न नीति से जुड़े मुद्दों पर विचारों का आदान प्रदान किया गया। केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि बैठक में विजन दो हजार सैंतालीस, देश को आगे ले जाने और बुनियादी ढांचे के विकास सहित अन्य विषयों पर चर्चा हुई।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। केंद्रीय कार्मिक, लोक शिकायत कानून और न्याय पर संसद की स्थायी समिति ने कल समान नागरिक संहिता यूसीसी पर एक बैठक की। बैठक की अध्यक्षता राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने की। बैठक में सत्रह सदस्य उपस्थित थे। समान नागरिक संहिता में नागरिकों के लिए व्यक्तिगत कानून बनाने और लागू करने का प्रस्ताव है, जो सभी नागरिकों पर समान रूप से लागू होगा, चाहे उनका धर्म और लिंग कुछ भी हो। वर्तमान में अलग अलग समुदायों के व्यक्तिगत कानून उनके धार्मिक ग्रंथों द्वारा शासित होते हैं। पिछले महीने विधि आयोग ने समान नागरिक संहिता के संबंध में लोगों और मान्यता प्राप्त धार्मिक संगठनों से राय मांगी थी। लोग इस महीने की चौदह तारीख तक अपने विचार भेज सकते हैं। उत्तराखंड में आज से सावन माह की कांवड़ यात्रा शुरू हो रही है। यात्रा में इस साल बड़ी संख्या में कांवड़ियों के आने की उम्मीद है। यात्रा को लेकर शासन प्रशासन ने सभी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। उत्तराखंड में गंगाजल लेने के लिए कांवड़ियों के पहुँचने का सिलसिला शुरू हो गया है। कांवड़ यात्रा को लेकर सरकार ने विशेष प्रबंध किए हैं। वहीं हरिद्वार पहुँचने पर कल कांवड़ियों पर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा की जाएगी। प्रशासन ने यात्रियों की सुविधा के लिए पानी, शौचालय और अन्य मूलभूत सुविधाओं के पूरा मेला क्षेत्र में विशेष प्रबंध किए हैं।
बात करेंगे मौसम की। प्रदेश में आज कई हिस्सों में बारिश होने के आसार हैं। राजधानी भोपाल, सीहोर, नर्मदापुरम, विदिशा, रायसेन में कहीं कहीं हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं दिन और रात के तापमान में गिरावट हो सकती है। मौसम केंद्र भोपाल के अनुसार प्रदेश के मौसम में आज से नया साइक्लोनिक सिस्टम सक्रिय होने के आसार हैं। अगर ये सिस्टम मजबूत हुआ तो प्रदेश भर में फिर से तेज बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। वहीं एक मानसून द्रोणिका प्रदेश के ग्वालियर सीधी होते हुए ओडिशा की ओर जा रही है। इसके असर से इंदौर समेत प्रदेश के कई जिलों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। सैफ चैंपियनशिप फुटबॉल टूर्नामेंट के फाइनल में आज भारत का मुकाबला कुवैत से होगा। बेंगलुरू के श्री कांतीरावा स्टेडियम में मैच शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। सेमीफाइनल में भारत ने लेबनान को जबकि कुवैत ने बांग्लादेश को हराकर फाइनल में जगह बनाई। भारत और कुवैत इस टूर्नामेंट में दूसरी बार आमने सामने होंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। अखिल भारतीय साहित्य परिषद भोपाल के तत्वावधान में गुरुवे नमः कार्यक्रम में गुरु पूर्णिमा पर विश्व संवाद केंद्र में साहित्यकार डॉक्टर गौरीशंकर शर्मा गौरीश को सम्मानित किया गया। खंडवा में अवधूत संत श्री दादाजी धूनीवाले के आश्रम पर तीन दिवसीय गुरु पूर्णिमा उत्सव का कल समापन हो गया। गुरु पूर्णिमा उत्सव के लिए देश के विभिन्न क्षेत्रों से लाखों की संख्या में श्रद्धालुओं ने दादा धूनीवाले की समाधि पर मत्था टेका। आगरमालवा जिले के शासकीय विद्यालयों के कक्षा आठवीं से दसवीं तक के विद्यार्थियों के लिए अखिल भारतीय वित्तीय साक्षरता प्रश्नोत्तरी का आयोजन करवाया जा रहा है। जिला स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त विद्यार्थी राज्य स्तर प्रश्नोत्तरी में भाग लेने के लिए भोपाल जाएंगे। शिवपुरी जिले में कलेक्टर रविन्द्र कुमार चौधरी ने कर्तव्यों के प्रति लापरवाही बरतने पर जिला शिक्षा अधिकारी को कारण बताओ सूचना पत्र जारी किया है। प्रदेश के पंचायत और ग्रामीण विकास राज्य मंत्री ने कल सतना के अमरपाटन में आयोजित कार्यक्रम में 20 करोड़ बानवे लाख रुपए से अधिक की लागत से बनने वाले फोर लेन मार्ग का भूमि पूजन किया। बालाघाट में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के एक सौ तेईसवीं बटालियन के कमांडेंट सुधीर कुमार के नेतृत्व में वृक्षारोपण अभियान की शुरुआत की गई। विदिशा जिले की पांचों विधानसभा क्षेत्रों के मतदान केंद्र के लिए नियुक्त सेक्टर ऑफिसर के लिए प्रथम चरण का जिला स्तरीय प्रशिक्षण मंगलवार चार जुलाई को आयोजित किया गया है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। सीखो कमाओ योजना में युवाओं के पंजीयन कार्यक्रम की शुरुआत आज। जन कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में रोजगार सहायक आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भूमिका महत्वपूर्ण, कहा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने। संसद की स्थायी समिति ने समान नागरिक संहिता पर हुई बैठक में संबंधित पक्षों से मांगी राय और राजधानी भोपाल समेत प्रदेश के कई हिस्सों में आज बारिश होने के आसार। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।